हेलो व्यूअर्स, टैली में Serial Number की आपकी प्रॉब्लम को और रिक्वेस्ट को पूरा कर दिया गया है। आप स्क्रीन पर voucher entry के दौरान Serial नंबर्स देख सकते हैं और प्रिंट करने पर आपको ये चीज़ें दिखाई देंगी, राइट। तो इसी तरीके से दमदार टॉपिक्स के साथ में TDL सेशन हम आपके लिए लेकर के आते रहेंगे। आपसे सिर्फ और सिर्फ छोटी सी, बिल्कुल छोटी और एकदम छोटी रिक्वेस्ट है कि वीडियो को आप जल्दी से लाइक जरूर कर दीजिएगा और तो और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। तो जल्दी से लेसन की शुरुआत करते हैं TDL सेशन में। Tally chapter 137 TDL session चल रहा है हमारा और आज का TDL सेशन Serial Number के ऊपर है, जैसा कि आपने थंबनेल में देख ही लिया है। अब बारी आती है कि आज के TDL सेशन में हम क्या करने वाले हैं। Serial Number को डिस्प्ले कराने वाले हैं, बिल्कुल सही। तो Serial Number की आवश्यकता क्या है? कुछ लोगों का क्वेश्चन ये भी हो सकता है कि ऑलरेडी जब आप वाउचर की एंट्री करते हैं और प्रिंट निकालते हैं तो यहाँ पर आपको Serial Number तो दिख ही जाता है। यहाँ पर आप देखेंगे तो Serial Number जो है वो ऑलरेडी मेंशन्ड है यहाँ पर। तो आखिर हमें इसकी आवश्यकता क्यों पड़ती है? मैंने भी यही सोचा कि आखिर इसकी ज़रूरत क्या पड़ती है, तो मुझे समझ आया कि हम लोग टेस्टिंग के लिए एंट्री करते हैं, लेकिन वाकई में जो रियल एंट्री होती है वो कुछ ऐसी होती है कि एक ग्रोसरी स्टोर पर एक महीने भर के किराने का सामान लेने के लिए कस्टमर आ जाए तो उसके पास एक लंबी सी लिस्ट होती है जिसमें 20, 30, 40, 50 प्रोडक्ट्स हो सकते हैं, या आपके घर में कोई फंक्शन हो तो प्रोडक्ट की लिस्ट बहुत ज़्यादा हो जाती है। अब ये प्रॉब्लम होती है कि प्रोडक्ट को मैच कैसे करें लिस्ट में, क्योंकि कस्टमर कहता है ये चावल नहीं आए और आप कहते हैं चावल दे दिए गए हैं, तो कंफ्यूजन क्रिएट होती है। जैसे हमारे सचिन सर के साथ हो रहा था, चावल की दसियों वैरायटी है, अब उसने कस्टमर ने चावल अलग-अलग टाइप के खरीद लिए, मैच नहीं हो रहा है, तो सब जगह स्टॉक आइटम का नाम चावल चावल यानी कि राइस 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 लिखा गया है, तो ऐसे में उनको दिक्कत आती है। तो यहाँ पर अगर Serial Number होता तो वो मैच कर लेते, हाँ जी प्रोडक्ट नंबर 1 आ गया, प्रोडक्ट नंबर 2 आ गया, प्रोडक्ट नंबर 3 आ गया, हाँ जी प्रोडक्ट नंबर 17 नहीं आया, प्रोडक्ट नंबर 17 पर जो कंटेंट है वो मिल जाएगा। अच्छा, मैंने यहाँ स्टॉक आइटम का नाम ऐसे ही A product, B product, C product कर दिया है, आप अपने स्टॉक आइटम के अकॉर्डिंग लिख लेना, जैसे हेयर ऑयल लक्स और राइस, ऐसी सारी चीज़ें मैंने यहाँ पर दी है। कोडिंग के बारे में बात करते हैं। जो हमारा आज का कोड है वो बड़ा सिंपल है। तो ये रिफ्रेश TDL तो मेरे पास बना ही होता है, इसको छोड़ के नीचे चलते हैं। यहाँ पर कोड दे देता हूँ मैं आपको, ये मेरा कोड रहेगा, इसको सेव करता हूँ और टैली पर जाकर के रिफ्रेश कर देते हैं। यहाँ पर रिफ्रेश किया तो पेमेंट वाउचर खुल जाएगा। तो ऐसे में F5 कर देता हूँ और वाउचर पर चलते हैं। यहाँ पर पेज अप कर लेता हूँ। अब यहाँ पर प्रोडक्ट की Serial Number आपको दिखाई दे रही है। तो मेरे एक व्यूअर ने कई बार मुझसे पूछा कि Serial Number, Serial Number, मुझे पहली बार समझ ही नहीं आया कि वो क्या पूछना चाहते हैं, लेकिन अब मुझे समझ आया तो मैंने उनके लिए कंटेंट जल्दी से रेडी कर दिया, क्योंकि छोटा सा कोड है तो फटाफट उसको ग्लोबल एआई से तैयार कर दिया गया। तो Serial Number की ज़रूरत आपको पड़ेगी प्रोडक्ट को मैच करने के लिए कि number of products, number of item 20 है, इस तरीके से। अब होता क्या है, ऑपरेटर टैली पर काम कर रहे होते हैं, कस्टमर के हाथ में बिल होता है या जो आपका कस्टमर हैंडल कर रहा है, प्रोडक्ट दे रहा है, उसके पास पर्चा होता है, बिल होता है। तो वो कहता है ये चावल, तो अब आपको ढूंढना पड़ेगा, हेयर ऑयल ढूंढना पड़ेगा। सीधे बोलेगा जी प्रोडक्ट नंबर 15, हाँ प्रोडक्ट नंबर 15 6 पीस इस रेट से दे दिए गए, ठीक है जी। कोई डिस्काउंट है? नहीं, डिस्काउंट नहीं है, देना है, हाँ जी ठीक है, 1% का डिस्काउंट है, ऐड कर देते हैं अगर है तो, मान के चलते हैं। तो इस तरीके से प्रोडक्ट मैचिंग में बड़ी सुविधा होगी। आई होप मेरे व्यूअर जिन्होंने रिक्वेस्ट की है ये उनकी रिक्वायरमेंट को फुलफिल करता है। अच्छा, अब आपको ये कोड कैसे मिलेगा? कुछ हमारे साथियों को दिक्कत आती है कोड में, तो मैं आपसे बार-बार रिक्वेस्ट करता हूँ कि कोड को सही तरीके से कॉपी कर लीजिएगा, बिल्कुल 100% वर्किंग कोड होता है। यहाँ पर मेरे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में सबसे आखिरी लाइन में आपको मेरा ब्लॉग लिंक मिलेगा, वहाँ पर आपको कोड मिल जाएगा। लेकिन आप मेरे रेगुलर व्यूअर हैं तो आपको पता ही है कि आपको सारे का सारा कोड नहीं मिलेगा। मेरे चैनल पर आपको 2-3 लाइनें यहाँ पर कोड की वीडियो में मिलती है। कौन सी वीडियो? यहाँ पर ढेरों वीडियो हैं TDL से रिलेटेड। आपकी नीड के अकॉर्डिंग हम एक एक करके वीडियो अपडेट करते जा रहे हैं और आपको TDL के बारे में जानकारी दी जा रही है। और भी टॉपिक हम बनाते हैं, जैसे आज ही आपको यहाँ पर स्टैंप की एक वीडियो मिलेगी, एमएस वर्ड में स्टैंप कैसे बनाते हैं, देखिएगा, बड़ा इंटरेस्टिंग है वो भी। और readymade code भी आपको मिल जाते हैं और सिखाया भी जाता है कोडिंग के माध्यम से, तो आप उसका इस्तेमाल कर पाएंगे। तो चलिए, तो कोड जो आपको नहीं मिलेगा ब्लॉग पर, उसे दिखाने से पहले ले लेते हैं एक छोटा सा कमर्शियल एड ब्रेक।
जी हाँ, अब जो कोड मैंने आपकी स्क्रीन से गायब कर देना है वो ये वाला कोड है। आप इस कोड को कॉपी कर लेना, यहाँ से टाइप कर लेना और बाकी सारे का सारा कोड तो आपको सीधे-सीधे मिल जाएगा आपकी स्क्रीन पर। याद रखिएगा ई आई, ठीक है, अगर आपका फॉन्ट बदल रहा हो तो ये आप मत समझना फॉन्ट चेंज होगा तो ये एल की तरह दिखेगा स्मॉल, नहीं, ई आई का इस्तेमाल आपको करना है यहाँ पर, ठीक है। सो, Tally Chapter 137 यहीं पर कंप्लीट करते हैं। अपनी रिक्वेस्ट डालते रहिएगा, हम आपके रिक्वेस्ट पर बहुत तेजी से काम करके वीडियो बना रहे हैं। बढ़ते हैं Tally Chapter 138 की ओर। हेलो व्यूअर्स, टैली में Serial Number की आपकी प्रॉब्लम को और रिक्वेस्ट को पूरा कर दिया गया है। आप स्क्रीन पर voucher entry के दौरान सीरियल नंबर्स देख सकते हैं और प्रिंट करने पर आपको ये चीज़ें दिखाई देंगी, राइट। तो इसी तरीके से दमदार टॉपिक्स के साथ में TDL सेशन हम आपके लिए लेकर के आते रहेंगे। आपसे सिर्फ और सिर्फ छोटी सी, बिल्कुल छोटी और एकदम छोटी रिक्वेस्ट है कि वीडियो को आप जल्दी से लाइक जरूर कर दीजिएगा और तो और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। तो जल्दी से लेसन की शुरुआत करते हैं TDL सेशन में।